आज अपन पढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक जिसका नाम है dislocation of the hip. Hip का dislocation. तो यहाँ पर Hip के dislocation के कुछ क्लासिफिकेशन दिए हैं कि जो Hip का जो dislocation है वो किस किस तरह से हो सकता है। Hip का dislocation हो सकता है posterior dislocation, anterior dislocation and central fracture dislocation. Posterior dislocation में क्या होगा ना, जो हेड होता है, फीमर का जो हेड होता है ना, वो पीछे की तरफ चला जाता है। Anterior dislocation में जो वो हेड है वो आगे की तरफ आ जाता है। जो Central fracture dislocation है उसमें जो ये वाला जो हेड होता है ये अंदर की तरफ चला जाता है। अपन इसको डायग्राम के थ्रू देखते हैं। तो यहाँ पर ये एक नॉर्मल जॉइंट है, ये नॉर्मल Hip जॉइंट है। तो यहाँ पर ये पेल्विस है, पेल्विस पे यहाँ पर एसिटाबुलम है और एसिटाबुलम पे ना जो, जो फीमर का जो हेड होता है ना वो फिक्स होता है। तो ये नॉर्मल जॉइंट होता है। तो अब यहाँ पर बात आती है इसकी dislocation की, Posterior और Anterior dislocation. तो जो ये वाला जो dislocation है ना, ये है posterior dislocation और ये वाला जो ये dislocation है वो है Anterior dislocation. तो अपन देख सकते हैं यहाँ पर ये नॉर्मल जॉइंट है Hip का इस तरह से। तो इस वाले में क्या हो रहा है, जो जो हेड है ये पीछे की तरफ जा रहा है और इस वाले में जो ये हेड है वो एसिटाबुलम से आगे की तरफ आ रहा है। और जो Central fracture dislocation होता है ना वो इस तरह से होता है, जो इसका जो हेड होता है ना वो एसिटाबुलम को तोड़ते हुए अंदर की तरफ चला जाता है, इसका जो हेड है वो। तो इसे अपन कहते हैं Central fracture dislocation. तो अपन सबसे पहले स्टार्ट करते हैं posterior dislocation के बारे में। Posterior dislocation of the hip. तो इसके अंदर क्या होता है ना, जो फीमर का जो हेड होता है, ये जो हेड है वो पुश्ड आउट एसिटाबुलम, एसिटाबुलम में से पुश्ड आउट हो जाता है कौन सी डायरेक्शन में, Posterior डायरेक्शन में, Posterior साइड। ये डायग्राम है posterior dislocation का। यहाँ पर एसिटाबुलम है, यहाँ पर फीमर का हेड है, ये यहाँ से निकल के बाहर की तरफ चला गया है, पीछे की तरफ। तो अब अपन आगे की बात करते हैं। In about 50% cases this is associated with the chief fracture of the posterior leaf of the acetabulum. जो एस्टे यहाँ पर एसिटाबुलम है, जो एसिटाबुलम का जो पीछे वाला जो पार्ट होता है ना उसका फ्रैक्चर अपन को देखने को मिलता है। तो अपन इसको कहते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है ना 50% केसेस चीफ फ्रैक्चर अपन को देखने को मिलेगा किसका, posterior lip of the acetabulum का। तो इसे अपन कहेंगे फ्रैक्चर dislocation, मतलब यहाँ पर dislocation भी हो रहा है और यहाँ पर फ्रैक्चर भी हो रहा है। अपन इसे इस डायग्राम के थ्रू देखते हैं। ये था अपना नॉर्मल जॉइंट, यहाँ पर Hip जॉइंट है, यहाँ पर ऐसे, यहाँ पर फीमर का हेड है और यहाँ पर एसिटाबुलम है। तो ये पीछे की तरफ जाएगा, तो पीछे की तरफ कैसे जाएगा, जो पैर जो बोन इस तरह से सीधी है वो पहले इस तरह से होगी और dislocation कैसे होगा पोस्टीरियरली, इसका यहाँ से पुश लगेगा, तो जो ये हेड है इधर पीछे की तरफ जाएगा, तो ये जो पार्ट होता है ना इसका फ्रैक्चर अपन को देखने को मिलेगा यहाँ पर। इसी को कहते हैं एसिटाबुलम का फ्रैक्चर, मतलब posterior lip of the fracture. Okay, अब अपन देखते हैं कि जो ये फ्रैक्चर है वो किस किस कारण से अपन को देखने को मिल सकता है, मतलब इसका मैकेनिज्म देखते हैं। मैकेनिज्म ऑफ इंजरी ये कैसे होता है? Injury violence direct shaft of the femur with hip flex, hip flexed. अगर Hip जॉइंट फ्लेक्स्ड है, ठीक है, और उसमें इस तरह से कोई चोट लगे कि जिसका जो हेड है वो पीछे की तरफ चला जाए, तो उस कारण से Posterior dislocation हो सकता है, जो फीमर का जो हेड है वो पीछे की तरफ चला जाएगा। मोटर एक्सीडेंट्स वगैरह जो होते हैं उसके अंदर अपन को देखने को मिल सकता है, जैसे रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट होते हैं उसमें। उसके बाद एक इंजरी आती है, इसका नाम है डैशबोर्ड इंजरी, जिसके अंदर क्या होता है ना, force transmitted femoral shaft posterior dislocation of hip. तो मान लो ये एक पर्सन है, ये इस पर बैठा हुआ है, ये कार है, तो ये कार चला रहा है, तो यहाँ पर ये पर्सन बैठा होगा, जिसका जो Hip है वो इस तरह से होगा, यहाँ पर इसका Hip जॉइंट है, यहाँ पर इसका नी जॉइंट है, नीचे एंकल जॉइंट और फुट आ जाएंगे। तो इस तरह की जो पोजीशन होती है ना, इसको अपन कहते हैं फ्लेक्स्ड Hip फ्लेक्शन। ओके, तो अगर ये आगे की तरफ टकराएगा इससे, अगर इससे अचानक से ब्रेक लगा या फिर कुछ भी हुआ तो आगे की तरफ टकराएगा, तो इसका जो जो यहाँ पर जो फीमर प्रेजेंट होते हैं ना, ये पीछे की तरफ जाएगी, पीछे की तरफ जाएगी तो यहाँ पर एसिटाबुलम का जो Posterior लिप है उसका फ्रैक्चर देखने को मिलेगा, और जो ये फीमर है वो पीछे की तरफ चली जाएगी, तो इसको अपन कहेंगे Posterior dislocation. तो इस डायग्राम में अपन देख सकते हैं कि एक लेडी है, वो कार ड्राइव कर रही है, तो क्या होगा, इसने अचानक से मान लो कोई ब्रेक लगा या फिर कुछ भी हुआ, एक्सीडेंट हुआ इसका, तो इसका जो नी जॉइंट है वो आगे की तरफ टकराएगा, डेस्क बोर्ड से ही टकराएगा, जिस कारण से जो फीमर है उसके ऊपर फोर्स लगेगा, और उसका फोर्स लगेगा तो ये पार्ट है, हेड है, वो पीछे की तरफ निकल जाएगा एसिटाबुलम से। एसिटाबुलम से पीछे की तरफ निकल गया तो हो गया Posterior dislocation. और साथ में क्या होगा, एसिटाबुलम का जो Posterior लिप है उसका फ्रैक्चर अपन को देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर भी यही लिखा हुआ था कि जो फोर्स है वो ट्रांसमिटेड होगा फिमोरल शाफ्ट के ऊपर, और जिस कारण से क्या होगा, Posterior dislocation होगा Hip जॉइंट का। ओके, अब बात आती है इसका डायग्नोसिस की, कि जो Hip जॉइंट का जो Posterior dislocation हुआ है इसको अपन डायग्नोसिस कैसे करेंगे। तो इसके अंदर अपन इसके पहले क्लिनिकल फीचर्स देखेंगे, उसके बाद अपन देखेंगे इसके रेडियोलॉजिकल फीचर्स। तो क्लिनिकल फीचर्स के अंदर क्या है ना, इजी टू डायग्नोस, इसको डायग्नोस करना ईजी होता है। हिस्ट्री ऑफ सीवियर ट्रोमा, अगर किसी में सीवियर ट्रोमा हुआ है तो उसके अंदर अपन को पेन देखने को मिलेगा, स्वेलिंग देखने को मिलेगी और अपन को डिफॉर्मिटी भी देखने को मिल सकती है। जिसके अंदर क्या होगा, जो लेग है उसका फ्लेक्शन होगा, अबडक्शन में होगा और वो उसका इंटरनल रोटेशन होगा। मान लो ये नॉर्मल जॉइंट है, यहाँ पर Hip जॉइंट है, यहाँ पर नी जॉइंट है, यहाँ पर एंकल जॉइंट है, तो बिल्कुल ये स्ट्रेट होगा। जैसे अपन नॉर्मल पोजीशन में खड़े होते हैं ना, ये बिल्कुल वैसा होगा। लेकिन जो इफेक्टेड जो साइड है जिसका dislocation हुआ है उसका हेड कैसा होगा, यहाँ पर वो थोड़ा फ्लेक्शन अपन को देखने को मिलेगा, अबडक्शन में होगा पैर, उसके बाद इसका इंटरनल रोटेशन होगा। अपन देख सकते हैं इसका नी जॉइंट है वो अंदर की तरफ है। इस डायग्राम में अपन देख सकते हैं यहाँ पर ये अफेक्टेड साइड है, तो ये जो थोड़ा सा फ्लेक्स्ड होगा, अबडक्शन में होगा एंड इंटरनल रोटेशन इसका देखने को मिल रहा है अपन को। तो अपन इस तरह से देख के इसको डायग्नोस कर सकते हैं कि इस जो इस वाले केस में क्या हो रहा है। तो अपन समझ सकते हैं इस तरह का अपन को अपन को लेग इस तरह का दिखेगा तो अपन समझ सकते हैं कि उसका Posterior dislocation हुआ है Hip जॉइंट का। तो इस कारण से क्या है ना, ये अंदर की तरफ चला जाएगा तो इसकी लेंथ है ना वो कम हो जाएगी और इसकी जो लेंथ है ना इससे कम हो जाएगी इसकी लेंथ। तो यहाँ पर शॉर्टनिंग ऑफ द लेग अपन को देखने को मिलेगा। Feel the head of the femur in the gluteal region. जो आगे पीछे की तरफ क्या होता है, पीछे की तरफ ग्लूटियल रीजन होते हैं, ठीक है। तो जो हेड है वो पीछे की तरफ चला जाएगा तो अपन को ऐसा लगेगा कि ग्लूटियल रीजन में कुछ ऐसे हेड है वहाँ पर, अपन देख के पता लगा सकते हैं कि वहाँ पर कुछ ऐसे फुल फिलनेस लगेगी अपन को कि जिसका जो हेड है वो ग्लूटियल रीजन में चला गया तो वहाँ पर अपन को वो हेड है फीमर का वो फील हो सकता है। और कभी-कभी क्या है ना, ये इंजरी मिक्स मिस्ड हो जाती है, तो इस कारण से अपन को इसको अवॉइड करने के लिए अपन को इसका एक्सरे करवाना चाहिए पेल्विस का, एक्सरे का एक्सरे करवाना चाहिए पेल्विस का, ताकि ये जो डिजीज़ है, मतलब सॉरी जो डिफॉर्मिटी है या जो dislocation हुआ है ना वो अपन से मिस्ड ना हो जाए। ये मिस्ड किस कारण से हो सकती है? Fracture of the shaft of the femur and unconscious patient. जो अनकॉन्शियस जो पेशेंट होता है ना वो कुछ बोल नहीं पाएंगे कि उसको क्या हुआ है, तो अपन को ये डायग्नोस करना है तो अपन को उसका एक्सरे करवाना पड़ेगा। ऐसा नहीं है अपन ने किसी और चीज़ का वो ट्रीटमेंट स्टार्ट कर दिया और इस, इस जो मेन है उसको अपन भूल गए। तो fracture of the shaft of the femur, अगर फीमर का फीमर का जो शाफ्ट होता है ना उसका ये फ्रैक्चर हुआ है तो डॉक्टर क्या सोचेगा कि इसका जो फीमर का जो शाफ्ट है सिर्फ इसका ही फ्रैक्चर हुआ है, वो जो dislocation हुआ है ना उस पर ध्यान नहीं देगा। तो इसको अवॉइड करने के लिए अपन को इसका एक्सरे करवाना ज़रूरी होता है। तो अब इसके डायग्नोसिस में आता है इसके रेडियोलॉजिकल फीचर्स, ठीक है। तो अपन इससे कैसे पता लगे कैसे पता लगाएंगे, जो जो फीमोरल जो हेड होता है ना वो एसिटाबुलम में से निकल जाता है, यही होता है ना dislocation. तो इसके अंदर क्या होगा, जो थाई है इसका अपन को इंटरनल रोटेशन देखने को मिलेगा। जो लेसर ट्रोकेंटर होता है ना फीमर में वो not seen, वो अपन को सीन नहीं होगा। उसके बाद जो सेंटोन्स जो लाइन होती है ना वो ब्रेक हो जाएगी, मतलब वो अपन को ठीक से देखने को नहीं मिलेगी। तो अपन ये देखते हैं कि सेंटोन्स लाइन क्या होती है। सेंटोन लाइन अपन को इस तरह से देखने को मिल सकती है। ये हो तो होती है नॉर्मल कंडीशन में, सब पूरा ऐसे सी शेप देखने को मिलेगा, लेकिन जो फ्रैक्चर या फिर dislocation होगा, जो ये हेड है ये पीछे की तरफ चला जाएगा, तो जो ये लाइन है सी जो बन रहा है ना वो ब्रेक हो जाएगा उसका। तो यही होती है सेंटर्स लाइन ब्रोकन। तो इसका मतलब क्या होता है ना, ये एक इमेजिनरी कर्व होता है, line draw along the inferior border of the superior pubic ramus and along the inferomedial border of the neck of femur. तो आप इस तरह से इसको इजीली समझ सकते हो कि सेंटोस लाइन क्या होती है। और उसके बाद इसका डायग्नोसिस करने के लिए अपन सीटी स्कैन करवा सकते हैं, उधर अपन ने देखा था अपन एक्सरे करवा सकते हैं, एमआरआई वगैरह अपन जो भी ठीक लगे वो करवा सकते हैं। उसके बाद आता है इसका ट्रीटमेंट।
तो अपन इसका ट्रीटमेंट दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो अपन कर सकते हैं नॉन ऑपरेटिव मेथड के थ्रू, एक अपन कर सकते हैं ऑपरेटिव मेथड के थ्रू। नॉन ऑपरेटिव में अपन क्या करेंगे, उसका रिडक्शन करेंगे, जो dislocation हुआ है उसका रिडक्शन करेंगे। और ऑपरेटिव के अंदर क्या करेंगे अपन, उसके अंदर कुछ फिक्स्ड करके उसको अपनी जगह पे लगाने की कोशिश करेंगे। तो रिडक्शन the hip, hip का रिडक्शन करेंगे अपन, मैनिपुलेशन करके जनरल एनेस्थीसिया उसको देके अपन उसके hip का रिडक्शन करेंगे। Chief fracture of the acetabulum is present, अगर एसिटाबुलम का जो चीफ जो फ्रैक्चर था अगर वो प्रेजेंट है तो fall in place at the head is reduced. तो अपने जो हेड रिड्यूस किया है ना वो अपनी जगह पे रुक नहीं पाएगा, क्योंकि उसका जो पूरा बॉर्डर है जिसको फिक्स्ड करके रखता है वो टूटा हुआ है। तो टूट जाएगा तो जो वो हेड अपने रिड्यूस किया है ना वो बार बार निकल जाएगा। तो इस कारण से अपन को फिर ओपन रिडक्शन करना पड़ता है। रिडक्शन का मतलब क्या होता है ना कि ये मान लो ये एसिटाबुलम है जो ये यहाँ पर ये हेड है ये निकल गया, तो वापस अपन इसको मैनिपुलेशन करके वापस इस जो ये हेड है वो निकल गया उसको वापस अपनी जगह के अंदर लेके आएंगे, इसको अपन कहते हैं रिडक्शन। ठीक है, तो अपन इसके लिए ओपन रिडक्शन करेंगे। तो ओपन रिडक्शन अपन क्यों करते हैं, क्लोज रिडक्शन अगर फेल फेल हो जाते हैं, अपन ने ये किया तो अपन ने देखा ना यहाँ पर ये फेल हो रहा है, बार बार को वो हेड निकल रहा है अपनी जगह से, फॉल हो रहा है, तो अगर ऐसा होगा तो अपन ओपन रिडक्शन करेंगे। If intra articular loose fragment not allow accurate reduction, अगर वो एक्यूरेट रिडक्शन नहीं करने देते हैं तो अपन उसका ओपन रिडक्शन करेंगे। If intra articular loose fragment not allow, okay. और अगर एसिटाबुलम फ्रेगमेंट लार्ज है तो इस कारण से भी, अगर छोटा होगा तो फिक्स हो जाएगा, अगर बड़ा होगा तो बार बार निकल जाएगा। तो इस कारण से अपन को उसका ओपन रिडक्शन करना पड़ता है। तो क्लोज रिडक्शन टेक्निक के अंदर क्या करते हैं ना, पेशेंट is anaesthetised, anaesthesia देंगे उसको, placed supine on the floor, जो पेशेंट है उसको अपन फ्लोर पे लाएंगे सुपाइन पोजीशन में। इस डायग्राम में अपन देख सकते हैं ये एक पेशेंट है जिसके यहाँ पर hip है, जो hip का है उसका dislocation हो गया है। कौन सा dislocation, Posterior dislocation. तो अपन इसका रिडक्शन कर रहे हैं। तो रिडक्शन के लिए पहले अपन पेशेंट को फ्लोर पर सुपाइन पोजीशन में लाएंगे, ये सुपाइन पोजीशन है यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है असिस्टेंट ग्रेप्स पेल्विस फीमल्स, जो असिस्टेंट है वो उसको यहाँ से ग्रेप्स करेगा। उसके बाद जो सर्जन है फ्लेक्स the hip, hip को फ्लेक्स करेंगे, knee at the right angle, knee को राइट एंगल के अंदर लेके आएंगे। उसके बाद exert the axillary ex sorry axial pull, hear sound of reduction. तो इसमें ना फोर्स अपन देख सकते हैं कि ये जो फोर्स लगा रहा है वो इस तरह से लगा रहा है, ट्रैक्शन देख के यहाँ पर, और ये यहाँ पर इस तरह से नीचे की तरफ लगा रहा है। तो ये इसका ट्रैक्शन देख के इसके जो हेड है वापस इसके एसिटाबुलम में लाने की कोशिश कर रहे हैं। तो वापस लाने की कोशिश करेंगे तो जो सर्जन है वो ये साउंड सुनेगा, उसको टक की आवाज़ आएगी, मतलब उसको साउंड ऑफ रिडक्शन, रिडक्शन का जो साउंड है वो सुनेगा। तो यहाँ पर फिक्स हो जाएगा तो उसको एक छोटा सा साउंड आएगा जिसके उसको नोटिस करना है।
और अगर वो सही हो जाते हैं तो अपन मान लेंगे कि हाँ उसका रिडक्शन ठीक से हो गया है। Become possible to move the hip firmly in all direction, और अगर ऐसा सही हो जाता है वो तो जो Hip जॉइंट है वो अच्छे से मूव कर पाएगा सभी डायरेक्शन में freely. Leg is kept light traction with hip abducted, 3 week mobilisation exercise started. तो उसका जो Hip है ना अपन उसको रखेंगे लाइट ट्रैक्शन के साथ, अपन उसको रखेंगे विथ Hip अबडक्टेड, हिप्स के Hip को अबडक्टेड रखना है और उसके ऊपर थोड़ा सा लाइट ट्रैक्शन देके उसको रखना है। तो इस तरह से अपन उसको इमोबिलाइज्ड कर देंगे 3 वीक्स के लिए। उसके बाद अपन उसकी एक्सरसाइजेज स्टार्ट करवाएँगे ताकि वो जो अपने मूवमेंट है जितने वो मूवमेंट पहले कर पा रहा था dislocation से पहले, वो उतने, वो उतने ही मूवमेंट फिर से कर पाए। तो उस कारण से अपन उसकी एक्सरसाइजेज स्टार्ट करवा देंगे। तो अब अपन पढ़ेंगे इसके कुछ कॉम्प्लिकेशंस। तो कॉम्प्लिकेशंस के अंदर क्या आएगा ना, injury to the sciatic nerve, जो सियाटिक नर्व होती है ना उसकी इंजरी, उसके बाद avascular necrosis of the femoral head, उसके बाद ऑस्टियोआर्थराइटिस एंड मायोसाइटिस ऑसिफिकेशन। तो अपन पहले बात करते हैं injury of the sciatic nerve. तो सियाटिक नर्व है इसका डैमेज हो जाएगा इस वाली कॉम्प्लिकेशंस के अंदर। तो ये जो सियाटिक नर्व है ना ये कहाँ पर प्रेजेंट होती है, behind the posterior wall of the acetabulum. जो एसिटाबुलम मान लो यहाँ पे एसिटाबुलम और ये हेड इस तरह से है, यहाँ पर Hip जॉइंट है, यहाँ पर लेग वगैरह है। तो इसका जो Posterior जो वॉल होती है ना, जो Posterior साइड मतलब पीछे की तरफ जो वॉल होती है ना, वहाँ पर सियाटिक नर्व होती है, वहाँ से सियाटिक नर्व निकलती है। तो इसका डैमेज अपन को देखने को मिलेगा posterior dislocation of the hip. Hip का जो Posterior dislocation होगा तो उस कारण से अपन इसको डैमेज देखने, देखने को मिलेगा, क्योंकि जो ये हेड है Posterior dislocation में क्या होता है ना, जो ये हेड है वो पीछे की तरफ निकल जाएगा, तो कहीं ना कहीं वो इसको भी डैमेज करेगा सियाटिक नर्व को भी। आप यहाँ पे देख सकते हो कि सियाटिक नर्व कहाँ पे होती है, ये पीछे वाला ग्लूटियल रीजन है। तो यहाँ पर जो हेड है वो पीछे की तरफ आ जाता है, जो बिल्कुल सीधा रहना चाहिए वो पीछे की तरफ मूव कर जाता है, जिस कारण से सियाटिक नर्व है इसका डैमेज अपन को देखने को मिलता है और ये इस तरह से पूरे लेग को सप्लाई करती है। तो यहाँ पर क्या होता है ना, dislocation is associated with, तो dislocation होता है ना उसके साथ क्या होता है, large bony fragment from the posterior lip of the acetabulum, वो भी अपन को वहाँ पर देखने को मिल सकता है, जिस कारण से भी उसका डैमेज हो सकता है। जो एसिटाबुलम है उसका जो Posterior लिप होता है, अपन ने देखा था ना कि उसका भी फ्रैक्चर हो जाएगा अगर ये हेड है वो इस तरह से है, वो इस तरह से होगी, इधर से फोर्स लगेगा तो ये वाला पार्ट भी निकल जाएगा। तो यहाँ पर इसकी बात हो रही है। तो इसका ट्रीटमेंट अपन देखते हैं किस तरह से हो सकता है। Injury is a neoplasia and recovery spontaneously. अगर नियोप्लेक्सिया वाली इंजरी है तो रिकवरी स्पॉन्टेनियसली होगी। In case fragment of posterior lip not reduced, closed method open reduction never exploring required. तो अगर जो Posterior, जो Posterior लिप के वॉल का जो dislocation, सॉरी जो फ्रैक्चर हुआ था, अगर वो रिड्यूस नहीं हो पाता है क्लोज्ड मेथड के थ्रू, अपन ने किया था ना क्लोज्ड रिडक्शन अपन कर रहे थे, तो नहीं हो पाएगा तो अपन को उसका ओपन रिडक्शन करके उसको ठीक करना पड़ेगा।
और इसके साथ साथ नर्व एक्सपोलेशन रिक्वायर्ड हो जाता है। तो अब नेक्स्ट कॉम्प्लिकेशन आता है सेकंड वाला, avascular necrosis of the femoral head. जो फिमोरल जो हेड है जिसका dislocation हो रहा था उसका एवेस्कुलर नेक्रोसिस मतलब उसका नेक्रोसिस अपन को देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर क्या है ना, 15 टू 20% केसेस के अंदर अपन को जो हेड होता है ना उसका एवेस्कुलर नेक्रोसिस अपन को देखने को मिलता है। और ये कब कब अपियर होता है ना, जब अपन एक्सरे करवाते हैं 1 to 2 year after the injury, injury के 2 से 3 साल बाद अपन जब एक्सरे करवाते हैं जब अपन को इसका पता लगता है। तो इसके अंदर क्या होता है ना, जो फिमोरल जो हेड है ना वो डेंस हो जाता है एंड ग्रेजुअली कोलैप्स हो जाता है। तो पेशेंट है ना उसको वहाँ पर पेन होता है और वो कंप्लेन करता है कि उसको काफ़ी ज़्यादा पेन हो रहा है। ओवर अ फ्यू ईयर, तो कुछ सालों बाद ऑस्टियोआर्थराइटिस बिकम, तो उस एरिया पे क्या है ना ऑस्टियोआर्थराइटिस आ जाता है। तो उस कारण से लास्ट स्टेज होती है ट्रीटमेंट की, अपन को इसका रिप्लेसमेंट करना पड़ता है, क्योंकि ऑस्टियोआर्थराइटिस के बाद ऐसे काफ़ी सीवियर कंडीशन होते हैं जिसके में कोई ट्रीटमेंट अपन ज़्यादा कर नहीं पाते हैं, वो ठीक नहीं हो पाता ऑस्टियोआर्थराइटिस। तो इसका एक ही ट्रीटमेंट है कि अपन उसका रिप्लेसमेंट करते हैं। तो अपन को इसका ट्रीटमेंट के अंदर करना पड़ेगा hip रिप्लेसमेंट। तो इसका जो है ना नेक्स्ट कॉम्प्लिकेशन में यही है कि ऑस्टियोआर्थराइटिस, अपन देखा ना यहाँ पे ऑस्टियोआर्थराइटिस बिकम हो रहा था, तो नेक्स्ट कॉम्प्लिकेशन यही है कि ऑस्टियोआर्थराइटिस लेट कॉम्प्लिकेशन है। यहाँ पर भी कितने सालों बाद पता लग रहा था ना, हो रहा था ये, तो लेट स्टेज होती है ना, लेट कॉम्प्लिकेशन है ऑफ hip dislocation का। इसके अंदर ट्रीटमेंट करना पड़ता है, कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट करें अपन या, या फिर ऑपरेटिव ट्रीटमेंट करें, इसके अंदर टोटल hip रिप्लेसमेंट करें। यहाँ पर भी hip रिप्लेसमेंट हो रहा था, यहाँ पर भी इसका ट्रीटमेंट यही होगा कि ऑपरेटिव टोटल hip रिप्लेसमेंट अपन करते हैं। उसके बाद आता है myositis ossification occurs few week of 2 month after injury. ये इंजरीज के बाद वीक्स टू मंथ के अंदर अपन को देखने को मिलता है या फिर उसके बाद देखने को मिलता है। तो जो पेशेंट है ना वो कंप्लेंट करेगा कि उसको पेन है, स्टिफनेस है। तो x-ray mass of fluffy new bone around the hip, तो अपन जब इसका एक्सरे करवाएंगे ना तो अपन को देखने को नजर आएगा, ये नजर आएगा कि जो hip जॉइंट है उसके आसपास अपन को फ्लफी न्यू बोन देखने को मिल रही है। तो इसका ट्रीटमेंट यही है कि अपन उसको रेस्ट करने के लिए बोले, एनाल्जेसिक्स वगैरह अपन उसको दें, तो ये इसका ट्रीटमेंट होता है। तो अपना यहाँ पे कंप्लीट होता है Posterior dislocation. इसके अंदर अपन देख ले कि Posterior dislocation के अंदर क्या हो रहा है, अपन ने देख लिया इसके मैकेनिज्म इंजरी क्या है, अपन ने इसका डायग्नोसिस कैसे किया, इस, इसका रिडक्शन कैसे किया, वो टेक्निक देख के उसके बाद इसके अपन ने कॉम्प्लिकेशन देख लिया और उसके अंदर उसके ट्रीटमेंट भी देखे। तो अब बात आती है इसके Anterior dislocation के बारे में। Anterior dislocation of the hip, तो ये किस तरह से होता है ना, ये वाला तो था Posterior dislocation और ये वाला है Anterior dislocation. तो इस वाले के अंदर क्या होना, जो एसिटाबुलम है जो यहाँ पर प्रेजेंट होते हैं ना, ये तो पीछे की तरफ रह गया, मतलब ये पेल्विस तो अपनी जगह पर ही है, लेकिन जो ये हेड है ये निकल कर आगे की तरफ आ गया, तो इसको अपन कहते हैं Anterior dislocation of hip.
ये जो anterior dislocation of the hip है ये एक रेयर इंजरी है। तो इसके अंदर क्या होता है ना, leg are forcibly abducted and externally rotated. तो ये अपन यहाँ पे देख सकते हैं कि नॉर्मल जॉइंट है, यहाँ पर Hip जॉइंट, यहाँ पे नी जॉइंट और यहाँ पर एंकल जॉइंट है, बिल्कुल सीधा है जो कि नॉर्मल होता है। लेकिन Anterior dislocation के बाद क्या हो जाएगा ना, जो नी जॉइंट है ये बाहर की तरफ चला जाएगा और यहाँ पे एंकल जॉइंट इस तरफ से यहाँ पर आ जाएगा, तो इसका एक्सटर्नली रोटेशन हो जाएगा Hip जॉइंट का और अबडक्टेड हो जाएगा। तो अपन इस तरह से देख के पहचान सकते हैं कि हाँ इसको Anterior dislocation हुआ है Hip जॉइंट का। अगर इस तरह से किसी को चोट लगती है, यहाँ पर Hip जॉइंट है, तो Hip जॉइंट के अंदर क्या होगा ना, यहाँ से इसको चोट लगी, कार ने इसको यहाँ पे चोट मारी, तो जो यहाँ पर जो हेड है वो आगे की तरफ निकल जाएगा। पहले वाले में अपन ने देखा था कि उसको यहाँ से आगे, इसके जो पर्सन है उसके आगे से चोट लग रही थी, तो जो Hip है का जो पार्ट है, जो मतलब जो फीमर का जो हेड है वो पीछे की तरफ जा रहा था, लेकिन इसमें क्या ना जो फीमर का जो हेड है वो आगे तरफ, आगे की तरफ जाएगा, तो इसको अपन कहते हैं Anterior dislocation. ये एक तरह से इसका कॉज है कि जो रोड एक्सीडेंट वगैरह होते हैं उस कारण से Anterior dislocation हो सकता है Hip जॉइंट का। तो अभी अपन ने बात की थी ना कि इसका जो, जो लेग है लोअर लिम्ब है अफेक्टेड वाला जो पार्ट है वो किस तरह से हो जाएगा, अबडक्टेड एंड एक्सटर्नली रोटेटेड। तो अपन यहाँ पे देख सकते हैं, अपन ने ये डायग्राम बनाया था यहाँ पे कि जो अफेक्टेड पार्ट है वो इस तरह से हो जाएगा। जो उसके पहले वाला जो Posterior dislocation है उसके अंदर क्या हो रहा था, जो जो वाला पार्ट है वो अंदर जा रहा था, लेकिन इसमें पीछे इधर बाहर की तरफ निकलेगा, लेटरल इसका रोटेशन हो जाएगा, एक्सटर्नली रोटेट हो जाएगा, उसके अंदर इंटरनल रोटेशन हो रहा था। तो यहाँ पर भी इसके कुछ कोज लिखे हुए हैं, मे अकर किस किस कारण से हो सकता है, fall from a tree, foot get struck and hip abducted excessively. अगर कोई गिरता है ट्री वगैरह से तो उस कारण से भी अगर इस तरह से गिरा तो उसको Anterior dislocation हो सकता है। रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट अपन ने देख लिया पिक्चर में, तो इस तरह से अपन को देखने को मिल सकता है। Clinically limb is in an attitude of external rotation. अपन देखा कि जो लिम्ब है उसका एक्सटर्नल रोटेशन हो जाएगा। इसका ट्रीटमेंट यही है, Posterior dislocation की तरह है इसका सेम, कि अपन पहले उसको ओपन क्लोज रिडक्शन कराएँगे, उसके बाद अपन इसका ओपन रिडक्शन कराएँगे। अगर क्लोज रिडक्शन फेल हो जाता है तो अपन उसका ओपन रिडक्शन कराएँगे। क्लोज रिडक्शन के अंदर वो क्या कर रहे थे, अपन उसको सॉरी रिड्यूस कर रहे थे Hip जॉइंट को, इसका जो फीमर का हेड है उसको वापस उसके एसिटाबुलम के अंदर फिक्स करने की कोशिश कर रहे थे, जो कि सर्जन करता है। अगर ये ऐसा नहीं हो पाते हैं, अगर ये पॉसिबल नहीं है तो अपन उसका ओपन रिडक्शन करेंगे। ओके, मतलब उसको जॉइंट का सर्जरी का अपन को करनी पड़ेगी, तो उसको अपन कहते हैं ओपन रिडक्शन। तो अब आता है नेक्स्ट Central fracture dislocation. अपन ने देखा था कि इसके तीन dislocation होते हैं Hip के, पोस्टीरियरली, एंटीरियरली एंड Central वाला, जो अपन ने दोनों पढ़ लिया। अब अपन आएँगे इस थर्ड वाले के अंदर। तो Central fracture dislocation के अंदर क्या होता है ना, अपन इस डायग्राम के थ्रू देख सकते हैं। यहाँ पर एक पर्सन है, ये दोनों कार्स के बीच में है, तो इसका जो फीमर है वो उसका इस तरह से सीधा है, यहाँ पर Hip जॉइंट है। तो जो इस कार के कारण क्या होगा ना, जिसका जो एसिटाबुलम का जो हेड है वो अंदर पेल्विस के अंदर चला जाएगा।
इधर से भी फोर्स लग रहा है तो इधर भी जा सकता है। तो अपन इस वाले कोज को अपन बोलते हैं central fracture dislocation of the hip. ये काफ़ी कॉमन इंजरी है। Femoral head is derived through the medial wall of the acetabulum. ये जो को देखो, ये फीमर का हेड है, यहाँ पे एसिटाबुलम होता है, यहाँ पर ये फिक्स्ड होता है। अगर ये इस तरह से चोट लगी इसको तो जो हेड है वो अंदर चला जाएगा, medial wall of the acetabulum. Okay, towards the pelvic cavity, towards the pelvic cavity मतलब पेल्विक कैविटी इधर होती है तो इसके इधर की तरफ चला जाएगा। इसके कुछ कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। Hip स्टिफनेस आ जाती है, मायोसाइटिस अपन ने देखा था कि मायोसाइटिस न्यू फ्लफी बोन अपन को देखने को मिल रही थी कुछ सालों बाद। ओस्टियोआर्थराइटिस हो जाएगा जिस कारण से अपन को फिर Hip जॉइंट का रिप्लेसमेंट करना पड़ेगा। इसके ट्रीटमेंट कॉम्प्लिकेशंस इन तीनों के सेम सेम होते हैं जो कि अपन ने Posterior सॉरी Posterior dislocation के अंदर अपन ने पढ़ लिया है, Hip जॉइंट के Posterior dislocation के अंदर, तो वो दोनों ही इसके अंदर आएंगे, Anterior dislocation के अंदर एंड Central फ्रैक्चर dislocation के अंदर। तो ये था अपना dislocation of the hip जिसके अंदर अपन ने posterior, anterior and central fracture dislocation पढ़ा।